Welcome to the another duo facts video. Imagine करो आज के टाइम किसी की शादी एक इन्फ्लुएंसर से हो जाती है तो उसकी लाइफ कैसी होगी।
घुन की तरह पिस रहा हूं मैं। संकल्प कुमार से कंटेंट कुमार बन गया।
आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं एक ब्यूटीफुल और रियलिटी से कनेक्टेड Amazon mini TV की Short Film badboli bhavna, जिसका स्टोरी एंड प्लॉट रियली काफी यूनिक एंड मजेदार है। फिल्म में हमें दो absolute crazy characters Bhavna and Sankalp दोनों की प्यारी एंड नोक झोंक वाली स्टोरी दिखाई गई है, जिनके मैरिज को ज्यादा टाइम नहीं हुआ है और वो एक दूसरे के साथ एडजस्ट कर रहे हैं। लेकिन यहाँ ट्विस्ट ये है, भावना एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है जिसके दिमाग में हर टाइम सिर्फ एक ही बात चलती रहती है।
रॉकेट वीडियो था, वन मिलियन पार कर जाता।
यार तेरे एक मिलियन के गोल चक्कर पे तो घूम रही है ना हमारी जिंदगी।
और भावना का हस्बैंड संकल्प काफ़ी सीधा और शांत टाइप का इंसान है, जिसे अपनी बीवी भावना की कंटेंट क्रिएटर वाली लाइफ समझ में नहीं आती है। इससे पहले कि मैं इस Short Film की रिव्यू शुरू करूं, मैं आपको बता देता हूं कि ये फ्री में Amazon mini TV पे अवेलेबल है। Amazon mini TV का मतलब प्राइम वीडियो मत समझ लेना, Amazon shopping app के अंदर ही आपको Amazon mini TV मिलता है, जिसपे आप ये Short Film फ्री में देख सकते हो। और साथ ही आपके कई फेवरेट यूट्यूबर्स भी अपनी वीडियोस को Amazon mini TV पे अपलोड करते हैं। तो चलिए अब इस Short Film के रिव्यू को हम डिटेल में समझते हैं, जिसे मैं आपको इस Short Film के स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स के जरिए एक्सप्लेन करूंगा। Number one, the story. सबसे ज़्यादा अगर कोई चीज़ इस Short Film को स्टैंड आउट करवाती है तो वो इसकी स्टोरी है। ऐसे यूनिक प्लॉट पर फिल्म्स देखने को हमें कम ही मिलते हैं, क्योंकि जैसी स्टोरी इसमें दिखाई गई है ना, वैसा फ्यूचर में हम में से कईयों के साथ होना है और कईयों के साथ हो भी रहा होगा। इस कपल की स्टोरी को जैसा लिखा गया है वो रियलिटी से काफ़ी क्लोज है। मतलब आप फिल्म देखोगे तो आप भी बोलोगे हाँ, एक मैरिड कपल की लाइफ भी ना ऐसी ही होती अगर उसकी बीवी कंटेंट क्रिएटर और पति शांत टाइप का इंसान हो। फिल्म कुछ जगह पे ड्रामा भी ऑफर करता है, उसे देखने के बाद आप इसकी स्टोरी से और हुक होते जाते हो। Number two, performances. सच कहूं तो दोनों एक्टर्स ने फिल्म में काफी कन्विंसिंग परफॉर्मेंस दिया है। दोनों हस्बैंड वाइफ एक दूसरे से लड़ते हैं तो स्क्रीन पे साफ कैरेक्टर्स का फ्रस्ट्रेशन एंड एंगर दिखता है, और वहीं जब दोनों एक दूसरे से अपना लव एक्सप्रेस कर रहे होते हैं तो उसमें भी दोनों कैरेक्टर्स का हार्ट वार्मिंग लव आपको स्क्रीन पे फील होता है। भावना का कैरेक्टर apoorva arora ने प्ले किया है और संकल्प का कैरेक्टर ankushbahuguna ने। ये मेरे लिए अंकुश की फर्स्ट फिल्म है और इससे पहले तक मैं अंकुश को जानता तक नहीं था। उन्होंने संकल्प के कैरेक्टर को काफ़ी अच्छे तरीके से प्ले किया है और इनका कैरेक्टर काफ़ी शांत टाइप का इंसान है, पर उनकी परफॉर्मेंस उनकी body language and eye expression से निखर कर आती है, जो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। और एक और बात, जो उनकी फेस पे कामनेस है ना, मैं उससे काफ़ी रियली कनेक्टेड हूँ।
Number three, Apoorva Arora acting. चलिए अब बात करते हैं apoorva arora की परफॉर्मेंस की। नो डाउट apoorva arora की एक्टिंग इस शॉर्ट फिल्म का एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। लास्ट टाइम मैंने उनका performance college romance season one में एंजॉय किया था and I am pretty sure मैं अकेला नहीं था, क्योंकि लिटरली उनकी सीरीज का एक सीन पूरे इंटरनेट में बहुत वायरल हो गया था। इस शॉर्ट फिल्म में अपूर्वा का कैरेक्टर है ना, वो थोड़ा झल्ली टाइप का है, मतलब गुस्सा करने वाली पर क्यूट भी। मुझे उनका ये रोल काफी कन्विंसिंग एंड काफी अच्छा लगा। उनका जो कैरेक्टर है इन्फ्लुएंसर वाइफ वाला, वो उन पे पूरा सूट किया है और maybe she is real life content creator, so इसीलिए भी उन्होंने इस पूरे कैरेक्टर को इजीली पुल कर लिया। उनके कैरेक्टर के हरकतों एंड जिस तरीके से वो अपने हस्बैंड से झगड़ा करती है, वो आपको देखने में ज़रूर बहुत मज़ा आएगा। Number four, film narration. Film के नरेशन को लेके मेरा ये रिएक्शन रहा है।
मजा आया। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।
ऐसी स्टोरी के नरेशन हमें जल्दी देखने को नहीं मिलती है और अगर कोई शॉर्ट फिल्म आती भी है तो वो इतने कुछ खास तरीके से बन नहीं पाती। पूरी फिल्म में ये दोनों कपल एक रेस्टोरेंट में बैठे होते हैं और उनकी बात जैसे जैसे आगे बढ़ती है वैसे ही स्टोरी भी कंटिन्यू होती है। अगर आपने इस तरीके से डायरेक्ट हुई फिल्म नहीं देखी है तो शायद आपको स्टार्ट में हल्का सा स्लो लगे थोड़ा सा, पर हाँ इस बात की गारंटी है कि जैसे ही स्टोरी धीरे धीरे आगे कंटिन्यू होगी ना, आप उतना ही स्टोरी में घुसते जाओगे। Number five, convincing portrayal of today's married life. Bhavna and Sankalp की मैरिड लाइफ इशू से आज के टाइम में काफ़ी कपल रिलेट कर पाएंगे, क्योंकि हम सभी एक दूसरे की लाइफ में सोशल मीडिया का इफेक्ट तो दिखता ही है। सो इन दोनों की सिचुएशन हमारी सिचुएशन से ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। और अगर आपको भी सेम फील होता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। वीक पॉइंट, वैसे तो एक शॉर्ट फिल्म है और शॉर्ट फिल्म में क्या ही वीक पॉइंट्स मिलेंगे, बट हाँ मुझे एक चीज़ जो फील हुई वो था फिल्म का म्यूजिक। इस शॉर्ट फिल्म का म्यूजिक ज़रूर बेटर हो सकता था, क्योंकि अगर कोई न्यू बंदा है जिसे शॉर्ट फिल्म्स देखने की आदत नहीं है तो बेशक उसे ये स्टोरी काफ़ी स्लो लगेगी। तो दोस्तों ये था मेरा रिव्यू Amazon mini TV के शॉर्ट फिल्म badboli bhavna के लिए। एक और बात जो मैं आप सबसे पूछना चाहता हूँ कि क्या हमें मूवी रिव्यूज चालू करने चाहिए? अगर आपको ऐसा लगता है तो यार अभी कमेंट करके बताओ, क्योंकि हम आने वाले टाइम में रिव्यू करने के बारे में सोच रहे हैं। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो अभी the duo facts को सब्सक्राइब करें and to get all the updates hit the bell icon now.
यार तेरे एक मिलियन के गोल चक्कर पे तो घूम रही है ना हमारी जिंदगी।
स्माइल कर ले यार, फ्लर्ट कर ले, बीवी हूँ तेरी।
संकल्प कुमार से कंटेंट कुमार बन गया। अरे बुआ जी आपको पता है दस लाख होने वाले हैं इसके, एक मिलियन।
क्या बैंक बैलेंस?
ओ पैर दे ओ बीड़ा पैक बनाओ।
शादी से पहले ठीक था, पर प्लीज यार तू मेरे ना मेरे घर वालों को बख्श दे यार तू अपने कंटेंट से।